अरे किष्णा श्री श्री मायपुर्धाम की खैब तो बहुत बड़ा सोभाग्य है आप सबका हम सबका कि आज मायपुर्धाम में प्रवेश मिला है देखिए संसार में सबसे मुश्किल चीज क्या है बहुत सारी कठिन चीजे हैं जिसको हम अभ्यास करके करकर के उसके उपर एक्सपर्टीज ले आते हैं निपुन हो जाते हैं उसमें मगर सबसे कठिन चीज क्या है अगर आप सोचे कि बहुत सारी मुश्किल चीजे हैं मुगर उसमें सबसे मुश्किल चीज क्या है तो शाह सर्व बदाते है कि हाँ सबसे मुश्किल चीज क्या है कि जो संसार में जब अधर्म बढ़ जाता है अधर्म का नाश करना अधर्म को दूर करना सबसे कटिन चीज है बहुत मुश्किल है इतना मुश्किल है कि इसको दूर करने के लिए किसको आना पड़ता है भगवान को आना पड़ता है युग-युग में मुझे आना पड़ता है कभी कृष्ण के रूप में, कभी राम के रूप में अलगर रूपों में आता हूँ किसके लिए? अधरम का नाश करने के लिए तो बड़ी कठीन चीज है यह, बड़ा मुश्किल है हम लोग नहीं कर पाएंगे पता क्यों नहीं कर पाएंगे अधरमी हम लोग अधरमी वक्ती कैसे अधरम का नाश करेगा खुद ही अधरमों में अपने पापों में फसे रहते हैं वो मोटर तो बननी होती पाप की एफुद है है तो नाम भी अधरम और कारय दिए आखे अधरमे लोग बाझा है कि अभी सामने तो प्रचीव कर लेते हैं बड़ान से पहले बवान के बड़तों का गुण गान होना चाहिए तो महराची इज़ आप जगा देख रहे हैं अब खंडर ववा करते थी यह जंगल ववा करते थे तो अपने सिंगल हेंडु ली माराजी ने इस जगा को संभाला है उसका कारगावार संभाला है और इतना सुcomesरर मंदिर दिया है हमें अरी वो और माराजी प्राउपाजी के लिए पूर्णनागत है प्रहुपाजी के भक्तों के लिए पूर्ण शनागत है, उनका हिदे, उनका मन, उनका विचार, उनकी सारे इंद्रियां है, सारा जो शरीर है, उठाकुरजी और ठाकुरजी के भक्तों के लिए है, तो अकेले यहां पे पूरा इमठ संभालते हैं, यहां पे बहुत सारे करके आएं तो शाम के समय में अकेले महाराजी थे है यहां पर माइक घा अगया था ड़ादा मदन महाराजी थे और अकले यहां पर कीरतन कर रहे थे अप्रज म्हाराजी और जानते हैं कि अकेले नहीं है कि हरीकता होती है महां ठाकुरजी व करbonिकोर करेंगे है तो महाराज सब भकतों का अपने हिदे से स्वागत करते हैं, उनका उनकी सेवा करते हैं, बहुत ही कोमetzung महाराज का और बहुती विशाल हिदे ऐसे भकत तो आपको धाम महीं मेल पाएंगे, तो एक प्रकार के पक्के जो धामवा से अगर आपको देखने हैं तो वो मुल्टिक्ते हैं, हिसोले अवदूद स्वामी महाराजी में हैं। और बहुती प्रेम है उनके हिदे में भक्तों की सेवा करने का। तो निश्चित रूप से हम महाराजी से चाहिए कि हम आशिरवाद देजें। की त tap के हम भी यह भाव, के कुछ रचमातर हम ले दापाएं अपने जीवन में अपना पाएं। और अपने जीवन को की ताहःत कर पाएं। त एक बार, धन्यवाद देंगा निश्चित किवे चाहनन्टिंग हरे क्रिष्णा ! हरे राम हरे राम RAM RAM हरे Hare अरे हिसुलनेस अब्दूत स्वामी महराजी की शीलब रभपाद की निताई गौर प्रेम अनन्दे तो दुर्जनों को सुधारना असान बात नहीं है हमारे अपने घरों में कोई ना कोई दुर्जन बैठे होते हैं जनम भी जाते हैं उन दुर्जनों को सुभालनी पाते सब परिवार के लोग लगे होते हैं कैसे कैसे इसको सुधार दें मगर वो हमने सुधरे के वाली केटेगरी में है असान नहीं है दुर्जनों को सुधारना मगर वही शासरे बोलते हैं कि हाँ दुर्जनों को दुर्जनों को मारना बड़ा कठीन है, मगर उससे भी कठीन है दुर्जनों को सुधारना, मार काट करना बड़ा असान है, उठाया भाला मार दिया, उठाया शब्द मार दिया, तो मारना, काटना, पीटना, छोडना, घ्रिना करना, यह बड़ा असान है, मगर किसी व्यक्ति को सुधार देना, उसकी पाप की वृत्ति को सुधार देना बड़ा कठिन है तो ऐसे देखिए, हमारे जो इतिहास गवा है सत्यू में ऐसे दो बड़े पापी थे, हिरन्याक्ष और हिरन्यकशिपू तो उनको सिखाने के लिए भगवान आये है मगर सिखानी पाए, बहुत समझाया, हिरन्याक्ष को बहुत समझाया भगवान ने हिरन्यकशिपू को बहुत समझाया, खुद भी समझाया, अपने भक्तों के द्वारा समझाया नहीं मानने को तयार था तो क्या हुआ, बिणाष का ले पृत बुद्धि, नहीं समझ पाया हो, तो मारना बढ़ा भगवान को, रनाक्ष को मारा, रनाकशे को मारा, पिर धृता यूग आया, तो धृता यूग में श्वय भगवान आए, शिराम चंदर के रूप में, तो उस तो यह रावन कोन है? ब्रामण का पुत्र है ना? तो ब्रामण को भी मारना पड़ा भगवान को. स्थी को मारना पड़ा. और फिर द्वापर्यूग आया. तो यह तो लीला पुर्शुत्य महवान है कृस्टन, यह तो मदूर लीला है करते हैं, मगर वो मधुर से बच्चे ने भी क्या गया, छे दिन में ही शुरू कर दिया अपनी काम, वो भी सफाई के अभियान में शुरू हो गये थे, स्वच्छ भारत मिशन, छे दिन में निप्टाने लगे थे, पूतन आई उसको निप्टा दिया, सोची स्त्री के रूप में हैं, उसको मार दिया भाणने, तो बड़े बड़े भवान के अवतार आए, स्वरूप आए, मगर उन्होंने क्या किया, सारे ही जो दुर्जन लोग हैं, उनको मारा उन्होंने, मगर हमारे शाहस्त पहुजाता है, कि दुर्जनों को मारना असान है, मगर दुर्जनों को सुधारना उतना ही मुश्किल है, तो उन दुर्जनों को सुधारने के लिए, वही भगवान एक बड़ा अदबुत रूप लेके आते हैं, और वो कौसा रूप है, गोरंगा, तो जो गोरंग रूप है, ये दुर्जनो को मारने के लिए निया है, दुर४जनों को सुधारने के लिए है तब कोई पूरा शासर पढ़ लिजे चतने चढितामनीत पढ़िए, चतने भागवत पढ़िए चतने मंगल पढ़िए, उसमें कहीं पे भिभगवान चतने महाप्रभू Aपको किसको मारते हों नजर नहीं आएंगे, मगर हाँ, उनकी जो हिदे में जो पाप की प्रवित्ती है, उसको जुरुन मारा, तो बड़े-बड़े दुरजन आये थे महाप्रव की लीला में, चांद काजी आया था, मितंगा तोड़ दिया, भक्तों को पीट रहा था, मंगर महाप्रव ने इसको मारा नहीं, केशयो काश्मीरी, बड़ा अंकारी था वो, वो आया शास्त्रार्थ करने के लिए महाप्रव के साथ, बोलो आओ, थोड़ा अर्गुमेंट करो, तरक वितर्व करते हैं शास्त्रों के बेसिस पे, महाप्रव ने बोला नहीं, इलो सर्टिफिकेट ले लो मुझसे, मैं तुमसे तरक वितर्व नहीं कर सकता हूं, तो उसको भी भवान ने मारा नहीं, तैसे बड़े दु तो हैं ही कृष्ण, मगर कृष्ण कौन से हैं वो, राधारानी का भाव लेके आएं, और राधारानी तो मा है, ममता है उनके हिदे में, तो जैसी मा आ जाती है, तो वहाँ पर प्रेम आ जाता है, तो कृष्ण तो प्रेमी है, कृष्ण तो प्रेम देते हैं, मगर अब वो क वो रादरानी का भाव लेके आये हैं, फु 00.12.?? फूप में रवा बर्साने आये हैं, क्योंकि तो रादारानी, प्रेम बर्साती हैं, बोले बर्साने वाले की, ason usas onajatrbh. ऐसके रड़ानी की候र्ण बर्सते हैं ?्र रादारानी की यह रख हां लो तो घुर दुuff। मगर राधारानी वो तो प्रेम की देवी है तो राधारानी का भाव लेके आई है इसलिए भवाशे कृष्ण बड़े उदार हो चुके है बड़े कृपालू हो चुके है अब वो सुधारना चाहते हैं सबको तो यह हमारा सोभाग्य है अब राधार में आए तो पर श्कृटन पर फॉस्भाशे कृटन dip job में जुरे हम फों वर्वाश पुर इसी भूमी पर जहांपे आप हैं यहांपे चु क्ue bucks लेन वे लाएं चलती रहती हैं तो महादानी हो एक दानी होता है जो सामने वाले की प्लेट में कुछ दान दे देता है उसको चूपता है वो दान मगर फिर भी दान देता है तो दानी कर लाता है मगर एक व्यक्ति होता है जो महादानी है वो क्या करता है उसके पास सामने वाले के पास प्लेट भी नहीं है तो पहले प्लेट देता है उसके पास दान देता है तो ऐसी चेतने महाप्रवू है वो दान देने आये हैं और ऐसा दान जिस आज तो किसी ने दिया नहीं है कौँसा दान है वो? प्रेम का दान है, कृष्ण प्रेम का दान अनार्पित चरीम चिरात करुणिया अवती न कलो उन्नत उजवल रसाम स्वभक्तिम शियाम अनर्पित अर्पित क्या मतलब होता है? ऑफर करना, अनर्पित मतलब अनौफर्ड भगवान शिरी कृष्ण ने आर्ज तक अपना प्रेम किसी को दिया नहीं क्यों नहीं दिया? क्योंकि जो इसको प्रेम देते हैं वो ज़्यादा शक्तिशाली हो जयता है भगवान से जैसे हम अपने लोकर की चाबी सबको नहीं देते क्यों? क्योंकि वैल्यूबल है वो मुल्लेवान चीज़े हो उसमे जिसको दे दी तो हमसे ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगा हमसे ज़्यादा धनवान हो जाएगा ऐसी भगवान का प्रेम जिसके पास है भगवान बोलते हैं मेरे से ज़्यादा शक्तिशाली है मेरे से बड़ी पोजिशन है इसकी ऐसे भगवान बोलते हैं मैं सोतंतर हूँ मगर जो मेरे भक्त हैं वो मुझे बांध लेते हैं क्योंकि उनके पास मेरा प्रेम है ही अस्वतंतर इवदिजा सादू भी ग्रस्त हिद्यो भक्त भक्त जनापिया महान बोलते हैं मैं आहम भक्त पराधीन हूँ मैं अपने भक्त के अधीन हो जाता हूँ तो कि इस भक्त के हिद्ये में मेरा निवास है यह मुझे प्रेम करता है उस प्रेम की रज्जु में मेरे को बांध लेता है इसलिए मैं इसके अधीन हो जाता हूँ तो चतने महाप्रवु ऐसे महादानी है कि वो भगवान कृष्ण का प्रेम तो देते ही है वैसे बताया जाता है कि जो भगवान कृष्ण का प्रेम है वो कैसा है वो सिंग के दूद जैसा है शेर का दूद पिया है आप लोगने कभी एक बच्चे ने बोले बोले हा मैं पीता हूँ मैं शेरनी का दूद पीता हूँ मां शेरनी जैसी यह जब पिताजी सामने आते हैं फिर शेरनी के तरह दाड़ते हैं जोग से पाट शेर का दूद्ध पी ने सकते हैं लोग क्योंकि उसको सम्हाली ने सकते हैं शेर का दूद्ध सम्हालने के लिए पातर चाहिए उसके लिए उसके लिए वो सोने के पातर में टिकता है किसी और पा वहीं संभल पाता हो तो ऐसी कृष्ण प्रेम भी इतना शक्तिशाली है कि हम जैसे लोग संभाल नहीं पाएंगो उसको और नहीं हमारी को योगिता है तो चतेने महाप्रभु क्या बोल करते हैं पहले उस कृष्ण प्रेम को प्राप्त करने के लिए हमें पात्र बनाते हैं योगेता देते हैं और उसको फिर उस पूरे कंटेरर को भर देते हैं कृष्ण प्रेम से तो यह हमारा सुभागे है तो इसी इस थली पे नवदीप में मायपूर में चतेने महाप्रभु का प्राकर्टे हुआ था आसे पांसो वर्षपूर तो महाप्रभू ने अलग अलग जगाओं पे लीलाएं करी थी इसको नवदीप भी बोला जाता है इसकी चर्चा हम करेंगे आने वाले सत्र में कि क्यों इसको नवदीप बोला जाता है कैसे उत्पन हुआ बट अभी के लिए जान लेते हैं कि नवदीप नवदीप मतलब नवदीप, no islands तो यहां पे islands है, टापू है तो नो टापू है तो अभी जो जिस्तान पे आप आएं है ये भी एक island है, अभी उटने न बोट्स थे पानी से उतरे तो बीच में एक टापू आ गया इस टापू का नाम है गोद्रूमदीप क्या नाम है गोद्रूमदीप तो आज हम इसकी महिमा जानेंगे मगर एक मारे भक्त हैं जो गोद्रूमदीप की महिमा सुनाते हैं अगर किसी को धाम निष्ठा सीखनी है तो इन से सीखिए इनका नाम है प्रभूदानंद सरस्वतिय तो बड़ा सुन्दर इन्होंने गोदुरम दीप के बारे में बता है आप सुनिए कोटी चिंता मनियादी मिले अन्यस्थाने शीहरीर बहिर दिष्ठी अदिये स्थाने तथा पी गोदुरम धूली चाडिये शरीरा अन्यत्र ना जाये ये ना भुद्धी होये स्थीरा ऐसी धाम निष्ठा है प्रभूदानंद सरस्वतिय बोलते हैं कोटी चिंता मनियादी अगर कोई मुझे चिंता मनि रतने दे दे एक नहीं कोटी मतों करोडों चिंता मनि रतने चिंता मनि क्या होता है आप चिंता कीजिए आप इच्छा कीजिए वो पूरा कर देगा ऐसे रतन होते हैं तो कोई मुझे ऐसे करोडों रतन भी दे दे और फिर मुझे बोले कि गोदुरम धीब जहां पर आप बैठे इसको छोड़ के चले जाओ तो मैं उसको उन रतनों को बोलूँगा नमस्ते बोले नहीं आप ये अपने पास ले जाएए मुझे यहीं रहना है क्योंकि ये स्थान इससे कोही ज़्यादा मुल्यवान है इस स्थान पर आप आए हैं तो ऐसे तो धाम में हर स्थान जो स्टेप है आप रतनों को उपर ले रहे हैं तो आपको अभी ये मिट्टी लग रही होगी मारबर लग रहा होगा मगर ये तो सब चिंतामनी धाम है सब चिंतामनी रतनों से मना हुआ है हमें दिखते नहीं है पर दिष्टी नहीं है नहीं इस गोदुरूम दीप के धूली में ही छुड़ना चाहता हूं, अन्यतर न जाए ये न बुद्धी हो स्थिर, मैं यही चाहता हूं, एक ही हे बगवान, मेरी बुद्धी यहीं पर स्थिर हो जाए, रादा मदन मोहन के चड़नों में, यहीं पर मैं निवास करूं, मैं कहीं औ और जानाने चाहता, तो इस जो नाम है गोदुरूम दीप, इक ऐसे पढ़ा, गोदुरूम, इसके लिए हमें भागवत में जाना पड़ेगा, तो बड़ी कनेक्टिड है गौर लीला और भागवत लीला, चतन्य लीला और कृष्ण लीला, आपस में बहुत संपर्क है, क्य क्रिष्णी तो है, सेही गौर, सेही कृष्ण, सेही जगनात, एक बार की बात है, देवराजिंद्र बड़े रुष्ठ हो गए थे, अपने सिहासन पर बैठे थे, मगर मजा नहीं आ रहा था उनको, मजा आये क्यों ना, क्यों क्योंकि वहां पे भूलोक में हर साल उनकी अब यहां इंद्र तो बैठा है, वेट कर रहा है, किसकी वेट कर रहा है, बोले पूजा आएगी, पूजा आएगी, पूजा का नाम जा परा, पूजा आई नहीं, पूजा किसी और की होगी, किसकी होगी पूजा? गोर्दन महाराज की वो तो उड़ा ले गए वो तो सबके घरों में जाके बोलते हैं किसी और के पूजा नहीं करने पूजा एक लाइक तो एक ही व्यक्ति है वो है महूँ มत्चिताम्तगटव्य प्रणा बदयंता पर्शप्रम से अन्ते अलने-चे अपना मुझे में लगौछू मेरी कता करो मेरा किर्थन करो मुझे भोग लगौberry अरपन करो सब कुछ मुझे, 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 मुझे अब किसी और का नंबर कैसे आएगा सब कुछ मुझे चाहिए तो यह कृष्णा है तो वहाँ देखा यह नंद बाबा और सब लोग कुछ तैयारिया करने है ऐसे लगा है कुछ रिचूल होने वाला है कुछ अनुष्ठान होने वाला है हर रोज तो मुझे पूछते थे सुबह उठने पर कि बेटा क्या खाएगा तू क्या करेगा और यह जो मेरी इशोदा मैया थी यह तो मुझे को सनान कराती थी सुगंदित जल में मगर आश तो पूछ नहीं रहे सब कहीं और बिजी है अब यह लाला को रासनी आया हम तो बड़ी फोकस्ट हैं बड़ी हम हमें चाहिए कोई मुझे पूछे बार-बार मेरा स्मरण करें मुझे याद करें वगर यह लोग तो किछ और सिवा में लगे हैं कहां जा रहे हैं तो नंद बाबा से पूछा तो नंद बाबा बोले रहे हैं हाँ हम जा रहे हैं अब इंदर की पूजा के लिए जा रहे हैं तो सब आप कथा जानते हैं लाला ने बोला कि क्यों इंदर की पूजा करते हैं नंद बाबा बोलते हैं कि हाँ इंद्री है जो वर्षा करते हैं वर्षा से अनुपण होता है अन्न से हम सब जीवात्माओं का पेट पलता है अन्नाद भवंती पूता नी परजन्याद अन्न सम्मभा तो अगर इंद्र रुष्ट हो गए तो फिर भोजन नहीं मिलेगा तो भोजन की पूर्ती के लिए सुख सम्रिद्धी के लिए हम इंद्र की पूजा करते हैं ऐसी बड़े सारे तरक दिये भगवान की खिष्ट ने सारे तरक काट दिये तब अल्टिमेडली भगवान ने मना लिया नदबाबा को आज से इंद्र की पूजा नहीं होगी आज से अब किसकी पूजा करेंगे और गिर्यराज महराज यख़ की वही अनदाता है वही देने वाले है वही रख्षक है वही Govio के पालख है तो उसे की पूजा होगी अब ये अंद्र सहन नहीं कर पाता क्योंकि अंकार तो है पदवी का अंकार है कि आज तक जो पूजा मेरे पास आती थी तो पूजा किसी और की होगी तो सहन ने कर पा रहा है तो रेगुलेटर चालू किया खूब वर्शा करी खूब ओले बरसाए अगर वहाँ पे देखा तो एक बूंद पानी की नहीं गिरी ब जानों ङिल गया है क्रिश्ण अब कृष्ण को टाक रहें भर भर के भर के वर के क्रिश्ण का जो लांडद है उसको आस्वादन कर रहे हैं लूट रहे हैं अपना सो भागे लुकर quiz यहां समझे में में मगर इंभ ए वह जल रहा है मैंने इंसे पंगाल ले लिया यह तो सबसे बड़ा अपराद है कोई किसी जिवात्मा को दुखी कर दे अपराद कर दे तब तो समझ आता है मगर कोई साक्षात भगवान से इर्शा कर ले उस वक्ति कि क्या ही गती है तब इंद्र शमायाचना करने के लिए भगवान के पास आता है तो गान शमा कर देते हैं उसको माफी दे देते हैं अब माफी तो मिशमा तो मिल गियो उसको मगर इंद्र को लग रहे डाटा नहीं कुछ तो बोले कुछ दंड तो दें यह कैसी माफी हो गई तो अब इंद्र यही सोच रहा है तो अब यह चो कथा है नित्यानन्द प्रभु जीव गो स्वामी को सोनाते हैं जैसे आप लोग परिक्रमा में आये हैं अभी तो आप से पहले बहुत सारे बड़े-बड़े भक्त यहाँ पर परिक्रमा कर चुके हैं इसलिए स्थान और ज्यादा पवित्र हो जाता है कि भगवान ने तो यहाँ पर लीलाइं करी हैं मगर इतने सारे भवान के भक्त भी आ चुके हैं यहाँ पर उनकी चरण धुली भी यहाँ पर है तो यहाँ तो जितना लूटा जाए उतना कम है तो जहाँ पर मिट्टी मिले ना लोड़ जाओ वहाँ पर ना क्योंकि यहाँ पर भवान के साथ भवान के भक्तों के चरण भी है तो सबसे पहली परिक्रमा यहाँ पर कराई थी सुएम नित्यानन्द प्रभू ने जीव गोस्वामी को तो हाथ पकड़के लेके गए थे हर एक लीला सली पर बताया था कि क्या क्या हुआ था यहाँ तो नित्यानन्द प्रभू अब जीव गोस्वामी को यहाँ पर बता रहे है दयार समूद्र नंद तनाया शमीला इंद्रेरे दिला अभाया कि भगवान ने तो क्या किया है इंद्र को अभे दे दिया कि जाओ शमा किया माफी दे दि सारे पाप माफ मगर इंद्र को अंदर अंदर डर लग रहा है बोले दुबारा में गल्ती कर दूँगा तो क्या होगा फिर दुबारा माय में गर जाओँगा तो क्या होगा तो अब कहां जाता है इंद्रे सुर्भी मैया के पास जाता है वो सुर्भी मईया उगाय जो गोलोक में जो उपर के लोकों में निवास करती है बड़े सुन्दर उसका अमरित के समयान दुखध होता है तो सुर्भी मईया के पास जाता है क्यों? क्योंकि जानता है ये कृष्ण कौन है ये गोपाल है इनको गोवो से बहुत प्रेम है तो मैं सामने जाओंगा तो मुझे तो डांट फटकार देंगे उनकी डांट स्वाहन निकर पाऊंगा तो नजदीकी को लेके जाता हूँ ये प्रेस ही है उनकी इनको साल लेके जाता हूँ इनकी आड में जमा मांगलूगा माफी माँगलूगा दन ले लूगा तो शुरभी महिया को साथ लेके अब इन्दर बोचते है तो इन्दर सुर्भी महिया को बोलते है रे मेरे को चैन नहीं आरा है मुझे ऐसे लग रहा है जीवन खोखला हो गया क्योंकि heaven maaf toh कर दिया कोई दंड नहीं दिया अभ दिखिया कोई खांदा नहीं होगा ना उसको सचपुछ में चैन नहीं आएगा प्रभ इंद्र तो है खांदा नहीं ब्यक्ती है đevaraj –द्र si भत बह proclaimed बतान दान्ट देदें तो शान्त हो जाओक। तब सूर्विय मीया क्या बोलती है इंद्र के इस वचन को सुनके शुनेशी कलीते ब्रजेंद्र सूता करीबे न दिया लीला अद भूता तो ये इंद्र के इन वश्णों को सुनकर सुर्भी बोलती है कि अरे बड़ी जल्दी कल्यूग आने वाला है और कल्यूग में कौन आने वाला है ब्रजेंद्र सुन्त शिगुरंग महाप्रभू की तो स्वयम साक्षात वो लीला पुष्योतन भवान शिक्रष्ण वो आने वाले है कल्यूग के अंदर और कहां पर आएंगे वो नदिया में आएंगे और बड़ी अद्बूत लीला यहां पर वो करेंगे तो इंद्र बोलता है कि अरे मैं भगवान से मिल गया मोहितना हो जाओं तो मैं पुना भगवान से शमायाचना करना चाहता हूँ तो इंद्र अब सुर्भी को बोलते है तुमी तो सुर्भी साकल जान करा हो पखाना ताहार विधान अरे सुर्भी ओ मैया आप सब जानते हैं मा तो सब जानती है उपर से जताती है कि नहीं पता उसको मगर हमारी एक-एक नटखट पने को सब जानती है तो इंद्र आप मेरे हिदे को जानते हैं कितना काला है मेरे हिदे तब क्या करिए ये जो दूविदा में फसा हूँ ये जो संश्यों में फसा हूँ आप इसको दूर करिए इसका कुछ विधान निकालिए कुछ सॉल्यूशन इसका निकालिए आप अब क्या करते हैं सुर्भी मेरे दोश लोकों में परमर्ष देती है इंद्र को क्या बोलती है तो बोलते हैं आरे चलो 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 एक सॉल्यूशन है मेरे पास कहां चलते हैं अब हम लोग नवदीब चलते हैं नवदीब धामे चलते हैं वहाँ पे क्या है किसले जाएगे नवदीब धामे क्या करेंगे वहाँ पर जाके बोले वहाँ, वहाँ पर बड़े अच्छे नारियल के पानी मिलते हैं वहाँ पर बड़े अच्छा ब्रेकपस्ट मिलता है बड़े सुन्दर सुन्दर अजगूले गुलाव जामन मिलते हैं मिष्टी दई मिलती है चलो सब मिलके कहां चलेंगे हम नवदीप चलेंगे इसलिए चलो इंदर तुम भी चलो मेरे साथ तुम्हें बताती हूँ हाँ पर कितने विष्ठान मिलते हैं अलग-अलग मेरे गाय के दूद के सुन्दर वेंजन मिलते हैं चलो इसलिए चलना नवदीप किस लिए चलना है नवदीप धाम भजी निमाई अरे नवदीप धाम में जाना है और जोर जोर से किसका नाम लेना है गोरांगा तो जाले नवदीप चलते हैं और जोर से गोरांग का भजन करेंगे निमाई का भजन करेंगे हम तो इस प्रकार अब सुर्भी सॉलुशन देती है इंद्र को अब यह जो गोरांग भजन है इसकी क्वालिटी बता रही है सुर्भी मगिया गोरांग भजन साहज आती सहज तहार फल भीताती यह जो गोरांग भजन है यह सारे भजनों में सबसे सहज है सबसे असान है सबसे सरल है हरे कृष्ण महा मंतर करते करते भी हम लोग अपराद कर बैठते हैं इसलिए उससे पहले हमें कौंसा मंतर बताया गया है पंचितत मंतर बोल लो उसके बाद अपराद भी करोगे वो शमा है क्यों क्योंकि निमाई निताई है यह परम करुणा है यह सब का उधार करने आए ह है इसलिए इनको पता नहीं होता कि अपराद होता क्या है तो यह गोरंग भरजन है सबसे सरल है तो क्या करते हैं अब सुर्भी और इंνद्र दोनों मिलके क्या कर रहे हैं गोरंग बोलिया क्रन्दन कारे गोरंग दर्शहन होए सत्वारे तो अब बड़ी ही जल्दी, सत्वरे मतलब होता है very fast, बहुत ही जल्दी, शणों शणों के अंदर सामने उनको दर्शन हो जाता है, किसका दर्शन हो जाता है, साक्षाद गुरंग महाप्रभू का दर्शन हो रहा है, इंद्र को और सुर्भी को अब प्रशन है कि इतनी जल्दी कैसे दर्शन हो गया, पहला कारण है कि उन्होंने किसका भजन किया, गुरंग का भजन किया, और दूसरा कैसे भजन किया, गुरंग बोलिया, करंदन करे, रोते रोते, सजल आखों से उन्होंने गुरंग महाप्रभू का भजन किया, तो ये विदी है भजन करने की, भगवान को पराप्त करने की, अगर कोई सादक बड़ी जल्दी कृष्ण को पराप्त करना चाहता है, तो अगर उसकी आखों में आसु नहीं आ रहे, तो मतलब कोई भजन नहीं कर रहा है, अब इसका यह मतलब इन ग्लिस्निल अगा कर शुरू हो जा फिर कभी पबलिक में निकलेंगा नहीं, ऐसे आसु तो बस थाकोरी के सामने ही होते हैं, उनी के लिए है, जो भी पबलिक में आसु है, जितने लोग पबलिक में रोते हैं, वो केवल दिखावा है, केवल ढोंग है, प्रपंच है बस, कि बताने के लिए कितने बड़े महान भक्ते हैं, जो महान भक्त होगा, वो तो अपनी भक्ती चुपा के रखेगा, वो उसका प्रदर्शन नहीं करेगा कभी, तो यहाँ, अब इंद्र के तो आसू ऐसे निकल रहे थे, बिचा रहे के, करता मरता क्या ना करता, तो तो ऐसी पुकार रहा है भग्वान को, तो उसके तो आसू निकल रहे हैं, अगर साथ साथ एक शुद्ध भक्त है, सुर्भी, वो भी प्रेम से गोरंग भजन कर रही है, तो हांखों से करंदन हो रहा है, रो रही है, देखिए, गोपियों से भाग Botton दूर चले गए थे, राजषु वीला करते हुए, तो हसके बाद उनको बुलाने के लिए, गोपियों ने क्या किया, कौं सा गीत गाया था, गोपी गीत गाया था, गोपी गीत के बाद भागवत में बताएगे कि भगवान आये नहीं थे भगवान वहाँ पर पहुंच नहीं पाई क्यों? वो यह गा रही है, गाने बजाने में क्या है इनके गाने से मैं आ जो हूँगा क्या उसके बाद फिर भागवत में वर्णन आता है कि गोपी ने क्या किया? रूरुदू वो रोई है और जब रोई तो फिर भगवान उनका हिदय द्रवित हुआ क्या रहे मेरे भक्त मेरे लिए रो रहे हैं मैं यहां कहां यहां बैठ सकता हूं उनके बिना तो तुरंत अपना धाम जोड़के फिर वापिस गोपियों के पास आ जाते है तो भवान को पुकारना है भगवान को बुलाना है तो एक ही सादन है उनके लिए रोना पड़ेगा देखिए रोना तो है संसार में रोना ही लगा सबका खुद नी रोते तो दुनिया वाले रूलाते है माया रूलाती है तो असे अच्छ है कि वहाँ न रोए तो हम भगवान के लिए रो लें कीर्तन, कीर्तन शर्प्त का उल्टा क्या है नर्त की, मतलब नाचना तो है आपको, नर्तितिक आप बनेंगे बनेंगे, तो अगर माया की नर्त की नहीं बन जाने चाहते इससे पहले भगवान के नर्त की बन जाईए भगवान के सामने जोर-जोर से हाथ उड़ा के निकिर्तन कीजिए माया कभी आपको नचानी सकती है बड़ा सिंपल है, बड़ा सरल है तो यहाँ लक्षमन जी भी पूछते हैं, शिराम जी से एक दिन जब शिराम जी थोड़े से कम बीजी थे, तो लक्षमन जी ने पकड़ लिया बोलते हैं, राम चंदर जी आप है तो मेरे भाता न मेरे अगरज हैं, मगर मुझे कभी समय नहीं मिलता आपका, आज मुझे टाइम मिला है, मुझे आप बताइए कि आप की प्रेम भक्ती किसी को कैसे मिल सकती है आपके लाखो करोडो भक्त हैं, मगर उसमें सबसे प्रिय कौन है आपको तो फिर राम चंदर जी बोलते हैं, हाँ वो भक्त जो मेरे लिए रोता है वो मेरा सबसे प्रिय भक्त है जो मेरे लिए करन्दन करता है जिसके हिदे में बैठा होता हूँ और मुझे हिदे में ना पाने के कारण उसका पार्मन मेरा स्मरन करता रहता है वो मेरे लिए रोता रहता है वो मेरा प्रिय भगता है तो रामचेंदी जी बोलते है कि जो निरंतर अपनी आँखों से अशुदारा भाता है मेरे लिए मेरे करंदन करता है मेरे समनन करता है तो वो मेरा प्रियभक्त है शासरुदारन है इतिहासुदारन है नर्सिंग मैता मीरा भाई रो रो के आखे काली हो पड़ गी है आखों से दिखना बंद हो गया है मगर भगवान को पुकारना छोड़ा नहीं है भगवान के लि और अधरियागरा कि कब वो दिन आयगा कि मैं भॉवान के नामों कर दो इतना के पिर्टन कर लू इतना के पिर्टन कर लू आ अख और्वार निकले कब वो दिन आयगा अभी तो कीटन चल रहा होता है पूरी लागुट साउंड में कुछ लोग ऐसे बखत होते हैं तुम करते रहो है हम तो अनर्जी पचाके बैठें है हमें तो वापे दिल्ली जाना है तो बदनम गदगद रुधियागिरा कब वो दिन आएगा कि कला मेरा अवरुद हो जाएग आँकों से अशुदारा बयेगी मैं हरी नाम में डूब जाओंगा पागल हो जाओंगा कब वो दिन आएगा वेन विल दाट डे काम कबे हवे बोलो शेदिन आमार कब वो दिन आएगा तो इस प्रकार अब सुर्भी और इंद्र करंदन कर रहे हैं चैतने महाप्रभू को प प्रकट हो जाते हैं उनको अपना दर्शन देते हैं और इंद्र अपनी व्यता व्यक्त करते हैं चतने महाप्रभू को कि महाप्रभू ओ कृष्णा मैंने आपके प्रतिया पराद किया है आपने मुझे शमा भी कर दिया है मगर मेरे हिदे मेरे दिल में मुझे चैन नहीं मि और तब तुमें भी मोका मिलेगा मेरा दर्शन करने का, तो इसके बाद चतेने महापरभू अदिर्श्य हो जाते हैं, और इंद्री भी चले जाते हैं, मगर सुर्भी मैया वो यहाँ पर स्थित हो जाती है, इसलिए जो दीप है, इसका नाम है, गो द्रुम दीप, गो मतलब द्रुम मतलब वरिक्ष, तो अभी भी सुर्भी मैया नितर रूप में यहाँ पर विराजमान है, तो यहाँ पर जो अश्वत वरिक्ष है, उसके नीचे सुर्भी मैया हमेशा विराजमान रहती हैं, तो इसलिए यहाँ इसका नाम पड़ गया, गो द्रुम दीप, और यह जिंदावन में सुर्भी वन है, वही नवधीप में सुर्भी कुंज है, अब आगे एक और कथा भी हुई थी यहाँ पर, कि भगवान ने अब सुर्भी मैया को यहाँ पर नित्य रूप में स्थान दे दिया है, कि आप यहीं पर रहिए, तो एक समय की बात है, मारकंडे र मनना है, कई पर रिशियों में न इच्छां जागरी तो जाती है, मुनी बोलते ही, मुनी मतलब जो लीप से बात करता है, सब जानते हैं मरना है, मरना है, जातस से ही दुरूवमित्यू, इसने जनम लिया, उसको मरना है, मगर मुनी लोग सोचते हैं, कुछ अलग हटके करते तोही मारकंडे रिशी बहुत हो गया अब अमर मनना है ता उसके लिए अपस्या कर रहे है मारकंडे रिशी तो महा मृतियन्र की मॐ लगा मों। शिव जिआ करते है अब शिव जी तो आश्रुतोष हैं, बड़ी अल्दी प्रसन हो जाते हैं तो बोले नात प्रकट होते हैं, पूछे, इच्छा पूछे, तो मारकंडे रिशी बोलते बोले, साथ कल्प के लिए मैं मित्यू नहीं चाहता हूँ, ब्रह्मा जी के साथ दिनों तक मैं मित्यू नहीं चाहता हूँ, ब्रह्मा जी के साथ दिन कितने हो गए, ब्रह्मा जी के एक दिन में होते हैं हजार चत्रयुख. तो इस प्रकार ब्रह्मा जी के साथ दिन मेरे मित्यू ना हो. तो बोले नाथ भोले ठीक है जी तथास्तु, जैसी आपकी इच्छा. अब वो तो बोले नाथ कौन है? वो यमराज से भी उपर है. तो यमराज भी उनसे आदेश लेके कुछ आगे कारे करते हैं. तो बोले नाथ ने तथास्तु बोल दिया. अब एक दिन क्या होगा? जब ब्रह्मा जी का दिन खतम होता है, तो उसमें प्रले होती है. दो प्रकार की प्रले होती है. एक जब पूरा सुष्टी खतम होती है, तब प्रले होती है. और फिर ब्रह्मा जी के हर एक दिन में भी प्रले होती है. जब ब्रह्मा जी के सो वर्ष हो जाते है, तब महा प्रले होती है. और हर एक ब्रह्मा के दिन में के बाद भी प्रले होती है. तो ब्रह्मा जी का दिन ऐसे होता है, कि जब दिन में तो सब चलेगा, हसते खेलते चलेगा, और फिर रात होगी जब, बारा घंटे उसमें प्रले होती है, फिर अगले बारा घंटे में फिर क्रेशन शुरू होती है, अगले बारा घंटे में फिर डिवास्टेशन होती है, ब बड़े-बड़े मेख आ चुके हैं उपर, और खंगोर वर्षा कर रहे हैं, और वहाँ समूद्रों से तुफान आ रहा है, समूद्रों से लहरे आ रही है, चारो तरफ समूद्री समूद्र है, जो पृत्वी है, पता नहीं लग रहा है, कहां पे चली गिए पृत्वी, ऐसा लगता था कि पृत्वी कभी एग्जिस्ट नहीं करती है, हर तरफ पानी-पानी है, बड़े-बड़े मगरमच्छ हैं, और भी जीव-जन्तु, जो पानी के जीव-जन्तु हैं, हर जगा से आ रहे हैं, सारे पेड़ समाय जा रहे हैं, सारे जो बिल्डिंस हैं, वो समाय जा चाया पड़ा है। उस समय मारकंडे रिशी अफ्सोस करते हैं। मांगा तो क्या मांगा। आसमान से गिरे ख़जूर पैटके। क्या मांग लिया मैंने। अच्छा वाला सामने आशुरतोष थे, शिवजी थे मेरे सामने। मगर मैंने क्या मांग लिया। कि साथ ब्रह्मा जी के दिन तक मेरी मित्यू ना हो। और अभी तो पहला दिन है, इसमें हाकार हो गया मेरा। अब ठीक है आपके मित्यू ने होगी, मगर कष्ट तो होई रहा है। पानी यहां से उठाके फैक रहा है उदर उदर। अब सोचे सुनामी के लांःमे आपको फैक़ते, भलत मरो गी नहीं, जूटे खा ओ तो जूटे खा Agaraya रहें, वहा से गिरते यहां पढ़ते यहां पढ़ते अ अभी चली जा रहा हूं काूमा तो गिरते पढ़ते गिरते पढ़ते अब पता नहीं है तो लहरे मुझे बहां के ले जाएंगी, कहां चला जाओंगा, तो मैं पकड़ लेता हूं उसको, तो उस डाली को पकड़ दिया और फिर थोड़ा ऐसा पेड़ के ऊपर आ गए, और फिर वहां देखा, तो उस पेड़ के एक डाली के ऊपर, एक बहुत बड़ा उस पत्ते के ऊपर एक छोटा सा शिशु है, और कौन है वो? करार विंदे, न करार विंदम, मुखार विंदे, विनवे शयंतम, वतसे पात्रसे, पुटे शयानम, बालम मुकुंदम, मनसा स्मरामी, शी क्रिष्न गोविंद, हरे मुरारी, एनात नारायन वासुदेव, जीवे पिबस्वत अमृपत देव, गोविंद दामो धरमा धवेति, एक छोटा सा बालक है, करार विंदे, न पदार विंदम, जिसके जो हस्त है, वो कमल जैसे है, जिसके जो पाव है, वो कमल जैसे है, और उसका जो मुखारविंद है, वो भी बिल्कुल कमल जैसा है, ये तो साक्षात गोपाल है, इनका दर्शन हो गया मुझे, तो बड़े, एक प्रकास से बच गए, खुश है अंदर से, कि हाँ, अब आगे कहीं और मुझे कश्ट सेन नहीं करने पड़ेंगे, कमल के तीन गुण होते हैं, कि कमल के आओता बड़ा सॉफ्ट होता है, बड़ा सुन्दर होता है, बड़ा सुगंदित होता है, तो भवान के उस रूप को देकर, अब सांत्वाना मिली है, मारकंडे रिशी को, और फिर वहाँ देखा, कि पास में एक मैया भी है, कौन है, ग दूद पे लाती है उसको, और फिर उसको भोजन के लाती है, तब जाके तोड़ी शांती होती है, तिर्प्ती मिलती है, मारकंडे रिशी को, तो करोणो करोण साल ऐसी निकल रहे तो उनके जटके खाता हुए, अब जाके, एक स्थिर स्थान मिला है, जहां पे उनको सुरक् और तब से मारकंडे रिशी बोले, मैं भी यहीं पे रहूँगा, मैं कहीं छोड़के जाने वाला नहीं हूँ, मैं नवदीप में रहूँगा, तो उने अपना डेरा बसा लिया, और अभी भी मारकंडे रिशी इसी स्थान पर अपना भजन करते हैं, तो यह नवदीप स्थ नित्यानन्द प्रभु यहाँ पर आये थे, और यहाँ पर उन्होंने एक दुकान खोली थी, कौनसी दुकान खोली थी, ना मेरट खोले छे, ना नाम की दुकान खोली थी, और यहीं से हरी नाम संकीरतन का शुवात वाता, तो बड़ा सुंदर भजन है, जो गोदर अंदी लिए से यहाँ पर चलके आये हैं, मगर क्योंकि सबसे बड़ी सुकी बात क्या है, यहीं पर नित्यानन्द प्रभु ने वो दुकान खोली है, मार्केट प्लेस खोली है, हरी नाम की.